पापा, शर्मा जी आए हैं।
अरे शर्मा जी, बैठिए बैठिए ना। और कैसे आना हुआ आज? एक सेकंड रुकिए। राधा, राधा, शर्मा जी के लिए पानी लाना।
हाँ जी, ला रही हूँ।
अरे अरे, भाभी जी को परेशान मत करिए, बेटा ले आएगा।
क्या सर, बेटा नहीं बेटी है हमारी।
आप लोगों को मुझसे शर्म आती है क्या? मैं कौन हूँ? मेरी पहचान क्या है? अरे लोगों को क्यों नहीं बताते?
बेटा शांत हो जा, क्या फर्क पड़ता है, हमें तो पता है, बाहर वालों को बताने की क्या ज़रूरत है।
बाहर वालों को फिर ये बताने की भी क्या जरूरत है कि मैं आपका खून हूँ?
तुम्हें बेटा बोले या बेटी, क्या फर्क पड़ता है?
फर्क पड़ता है पापा, मुझे फर्क पड़ता है। ये मेरी पहचान है। आप लोग कभी नहीं समझोगे। क्या फर्क पड़ जाता है अगर पापा बोल देते हैं मैं उनका बेटा हूँ? मुझसे इन लोगों को शर्म क्यों आती है? क्या सिर्फ लड़की के शरीर में पैदा होना ही मेरी पहचान बन के रह जाएगा? मेरे पापा तक बोल नहीं पा रहे कि मैं कौन हूँ। मैं दुनिया से क्या उम्मीद करूँ जब मेरे अपने ही मुझे नहीं अपना रहे। मुझे इस शरीर में घुटन महसूस हो रही है, इस घर में घुटन महसूस हो रही है। मैं थक गया हूँ लोगों को समझाते समझाते। मैं जीना ही नहीं चाहता।
pride month एक वार्षिक परंपरा है जो कि LGBTQIA+ community के अधिकारों के लिए किए गए आंदोलन की प्रगति को दर्शाता है। इस pride month हम आप सबको transgender कम्युनिटी से वाकिफ करना चाहते हैं। इनको लेकर हमारे समाज में बहुत सारे गलत धारणाएं हैं। आज हम इन्हीं को दूर करने आए हैं। सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि हम transgender किन्हें कहते हैं।
transgender वो लोग होते हैं जिनका बायोलॉजिकल सेक्स और gender दोनों अलग अलग होते हैं। बायोलॉजिकल सेक्स एक मेडिकल टर्म है जो जन्म के समय जेनिटल्स के आधार पर निर्धारित किया जाता है। वहीं दूसरी तरफ gender एक सोशल टर्म है जो हमें बताता है कि कोई व्यक्ति खुद को कैसे देखता है और समाज में खुद को कैसे दिखाना चाहता है।
एक ट्रांस वुमेन की सेक्स मेल होती है, लेकिन उनकी gender आइडेंटिटी फीमेल होती है, इसलिए हमें उन्हें महिला की तरह संबोधित करना चाहिए। लेकिन अक्सर ऐसा होता नहीं है। इसे ही misgendering कहते हैं। इसका मुख्य कारण है लोगों में gender प्रोनाउंस के प्रति अज्ञानता।
gender प्रोनाउंस कॉमन प्रोनाउन से अलग नहीं है। किसी ट्रांसमैन के लिए ही, हिम या फिर किसी ट्रांस वुमेन के लिए शी, हर जैसे शब्दों का प्रयोग किया जाता है। ट्रांसमैन के लिए तू क्या कर रहा है, तू कहाँ जा रहा है जैसे वाक्यों का प्रयोग होता है। उसी तरह ट्रांस वुमेन के लिए तू क्या कर रही है, तू कहाँ जा रही है जैसे वाक्यों का प्रयोग किया जाता है। आम बातचीत में अक्सर हम बायोलॉजिकल सेक्स के आधार पर gender प्रोनाउंस निर्धारित कर लेते हैं, जो बहुत ही अपमानजनक है।
किसी भी व्यक्ति के gender को अनदेखा करना उनके सामाजिक अस्तित्व को अनदेखा करने जैसा होता है। ट्रांस लोगों को अपने बॉडी को लेकर एक डिस्कम्फर्ट फील हो सकता है, जो उनके सेक्स और gender के अलग होने के कारण से हो सकता है। इसे हम genderdysphoria कहते हैं। misgendering genderdysphoria को ट्रिगर कर सकता है। इससे मानसिक स्वास्थ्य पर बुरा असर पड़ता है। एंजाइटी, डिप्रेशन, सुसाइडल टेंडेंसी ये कुछ आम परिणाम हो सकते हैं।
ट्रांस लोगों के प्रति सामाजिक सोच में बदलाव लाने का पहला कदम उन्हें समाज में आम लोगों की तरह देखना है। इसी के साथ हमें gender प्रोनाउंस की जानकारी और उनका इस्तेमाल दोनों आने चाहिए। अगर हमें सामने वाले व्यक्ति का gender मालूम नहीं है तो हमें दे शब्द का प्रयोग करके उनसे उनका gender पूछ लेना चाहिए।
ट्रांस लोग केवल खुद से ही नहीं, समाज से भी अपनी पहचान के लिए लड़ रहे हैं। हमें वो बदलाव बनना है जो हम समाज में देखना चाहते हैं।
Hi all, my name is Anubhuti Banerjee. My pronouns are she and hers, and I lead the LGBTQ Employee Resource Group at Tata Steel called Wings. I remember an experience which was a little more than just misgendering, where a security guard who had seen me earlier, and they frisked me, and that was one of the most horrid experiences that I've ever had, because this person decided to not respect the gender that I wanted the world to see me as. I remember going back to my office cubicle and crying almost the entire day. That is the amount of stress, the amount of pain, the amount of struggle that it's something that I remember, especially early on, used to spoil my entire day. Even if one incident of misgendering happened, feeling of misgendering, the struggles, the pain is very, very real. We can definitely try and respect people's pronouns. In fact, one of the best ways to start a conversation with someone is to share your own pronouns. And I wish all people at NIT Rourkela a very, very happy Pride Month.